नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शरण। लोकसभा चुनाव के चलते कुछ दिनों की छुट्टी पर बाहर आए Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की फिर बढ़ने वाली हैं शराब घोटाले में मुश्किलें। तो वहीं दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल में mamata banerjee के ऊपर बरसे हैं देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi. जिस तरीके से mamata banerjee ने रामकृष्ण मिशन और भारत सेवा संघ के ऊपर उठाए थे सवाल। जी हां, बात करते हैं पहले देश की राजधानी Delhi की कि जिस तरीके से 20 से 21 दिन की छुट्टियों पर बाहर आए मुख्यमंत्री arvind kejriwal की अंतरिम जमानत को लेकर लगातार बड़ी-बड़ी बातें करने वाली aam aadmi party सरकार और खुद मुख्यमंत्री arvind kejriwal की मुश्किलें जो हैं वो अब ED के द्वारा बढ़ने वाली हैं। जी हां, जहां एक तरफ ED यानी कि प्रवर्तन निदेशालय ने 2 जून से पहले ही arvind kejriwal की न्यायिक हिरासत को 14 दिन बढ़ाने की मांग करते हुए जो है वो कोर्ट में अपना आवेदन दायर कर दिया है और इस पूरे मामले को लेकर भी अदालत जल्द ही जो है वो सुनवाई करेगी। और बात अगर arvind kejriwal की जेल जाने की करें तो देखिए arvind kejriwal अब ज्यादा से ज्यादा 1.5 से 2 हफ्ते ही जो है वो अब जेल से बाहर रहने वाले हैं, क्योंकि 2 जून के बाद arvind kejriwal यानी कि Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को लौटना पड़ेगा Delhi की तिहाड़ जेल में वापस। देखिए, इसी शराब घोटाले को लेकर लगातार aam aadmi party के ये आरोप रहते हैं कि कोई भी शराब घोटाला नहीं हुआ है, arvind kejriwal को जो है वो बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। हमारी पार्टी और सरकार और खुद मुख्यमंत्री arvind kejriwal की ईमानदारी से डरते हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi की बात करने वाली aam aadmi party की लगातार सच्चाई और मुश्किलें जो हैं वो इस शराब घोटाले में दिन प्रतिदिन बढ़ रही हैं। जिस तरीके से एजेंसियां इसमें एक के बाद एक बड़ा एक्शन लेती हुई दिखाई दे रही हैं। देखिए, अगर हम arvind kejriwal की अंतरिम जमानत की बात करें जो कि 2 जून को समाप्त हो जाएगी, 4 जून को रिजल्ट आएगा और फिर एक बार arvind kejriwal चले जाएंगे Delhi की तिहाड़ जेल। फिर देखना अहम रहेगा कि किन मुद्दों को लेकर aam aadmi party जो है वो प्रहार करेगी देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi. और इसी के साथ शराब घोटाला जिसको लेकर आज भी arvind kejriwal ये कहते हैं कि आप कहते हैं कि Delhi में शराब घोटाला हुआ है, पर पैसा कहाँ है, पैसा तो मिला ही नहीं है, जहां पर रेड हुई वहां कुछ मिला ही नहीं है। इसी तरीके की बातें जो हैं वो aam aadmi party के संयोजक यानी कि खुद मुख्यमंत्री arvind kejriwal कई बार दोहरा चुके हैं और इसी के साथ पार्टी के नेता जो हैं वो भी इन्हीं लाइनों को कई बार कहते हुए सुनाई दिए हैं। पर देखिए, एक तरफ जो है वो न्याय यानी कि arvind kejriwal के खिलाफ ED ने 2 जून से पहले 14 दिन की न्यायिक हिरासत बढ़ाने के लिए आवेदन पत्र जो है वो कोर्ट में दाखिल कर दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ ट्रांजैक्शन से जुड़े मामले और जिस तरीके से फंडिंग का मामला कुछ दिन पहले सामने आया, इस पर भी जो है वो ED ने गृह मंत्रालय के लिए रिपोर्ट लिख दी है, यानी कि पत्र भेज दिया है। और अब ऐसा लग रहा है कि शराब घोटाले में कई मुद्दों को लेकर arvind kejriwal को ED और सीबीआई के लिए जवाब देना होगा। और मनी ट्रेल की रही बात तो उस पर भी ED लगातार जांच में लगी हुई है। अब बात करते हैं जिस गठबंधन का हिस्सा है मुख्यमंत्री arvind kejriwal, उसी गठबंधन की हिस्सा है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee, जिन्होंने पिछले ही दिनों अपनी एक सभा के द्वारा जो है वो रामकृष्ण मिशन और भारत सेवा संघ को लेकर जो है वो कई बयान दिए थे, जिस पर उन्होंने ये कहा था कि रामकृष्ण मिशन और भारत सेवा श्रम जो है वो कुछ संत यानी कि कुछ संत जो है वो Delhi में भारतीय जनता पार्टी के प्रभाव में आकर काम कर रहे हैं। जो लोग मंदिरों की देखभाल कर रहे हैं वो महान आध्यात्मिक कार्रवाई कर रहे हैं, लेकिन हर कोई ऐसा नहीं कर रहा है। इस तरीके की बात करने वाली मुख्यमंत्री mamata banerjee के ऊपर आज प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जो है वो कड़ा हमला बोला है और कहा है कि किस तरीके से mamata banerjee की पार्टी जो है वो तुष्टीकरण के लिए सामाजिक धार्मिक संगठनों को धमका रही है। पुलिस प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जो है पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा, तृणमूल Congress यानी कि टीएमसी शालीनता की हदें लांघ कर जो है वो इतना नीचे गिर गई है कि वह इस्कॉन, रामकृष्ण मिशन और भारत की सेवाश्रम संघ के खिलाफ जो है वो अफवाह फैला रही है। इसी के साथ पीएम ने कहा कि चुनाव के दौरान बंगाल की जनता को डराने धमकाने वाली टीएमसी ने इस बार सारी हदें पार कर दी हैं। आज देश और दुनिया में इस्कॉन, रामकृष्ण मिशन और भारत सेवाश्रम संघ सेवा और नैतिकता के लिए जाने जाते हैं, लेकिन पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री उन्हें खुले मंच से जो है वो धमकी दे रही हैं और वे केवल अपने वोट बैंक को खुश करने के लिए इस तरीके से उन्हें धमकी दे रही हैं। इसी के साथ उन्होंने कहा कि इन संगठनों के दुनिया भर में लाखों ही अनुयायी हैं और उनका उद्देश्य लोगों की सेवा करना होता है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इसी रैली में यह भी कहा कि बंगाल सरकार ने उन पर उंगली उठाई है, इतना साहस सिर्फ अपने वोटर्स को खुश करने के लिए किया गया है क्या mamata banerjee की पार्टी की तरफ से? ये क्वेश्चन मार्क यानी कि सवाल पूछते हुए जो है वो प्रधानमंत्री Modi ने कहा। इसी के साथ उन्होंने कहा है कि हताशा में टीएमसी के नेताओं ने इस्कॉन, रामकृष्ण मिशन और भारत सेवाश्रम संघ जैसे प्रतिष्ठित संस्थानों को जो है वो गालियां देना शुरू कर दी हैं और इन संगठनों ने बंगाल का नाम भी रोशन किया है, पर इन तमाम चीजों को भूल चुकी हैं ममता बनर्जी। लेकिन राज्य के मुख्यमंत्री का दावा है कि ये बंगाल को बर्बाद कर रहे हैं। कट्टरपंथियों के दबाव में उन्होंने हमारी आस्था और का सार्वजनिक रूप से अपमान किया है। देखिए, प्रधानमंत्री Narendra Modi लगातार गठबंधन और जब भी वो पश्चिम बंगाल जाते हैं वो हमेशा ही ममता बनर्जी की नीतियों को लेकर सवाल उठाते हुए नजर आते हैं, चाहे फिर वो ममता बनर्जी की पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा वहां पर महिलाओं का शोषण करना हो या फिर उनके बड़े नेताओं के द्वारा भ्रष्टाचार करना हो। आज हर चीज का जवाब जो है वो प्रधानमंत्री Narendra Modi अपनी इन चुनावी सभाओं के द्वारा विपक्षी पार्टियों को देते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से आज ये बड़ा हमला ममता बनर्जी के ऊपर बोला गया है, इसी के साथ प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Congress को लेकर भी जो है वो हमला बोला। उन्होंने ये तक कहा कि आज हम तमाम चीजों को उजागर कर रहे हैं कि किस तरीके से Congress जो है वो दुनिया, यानी कि Congress जो है वो आज किस तरीके से देश को लूटने का काम करती है। और इसी के साथ प्रधानमंत्री Narendra Modi ने गठबंधन के कई नेताओं और उनके भ्रष्टाचारों को लेकर जनता से भी सवाल पूछा है। जहां अगर बात करें Congress के नेता Rahul Gandhi को लेकर तो उन्हें भी शहजादे और पता नहीं क्या-क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi जो है वो Rahul Gandhi को कई बार ये कह चुके हैं कि शहजादे अपनी राह भूल गए हैं। पर अब देखना अहम रहेगा कि जिस तरीके से आज गठबंधन के नेता कभी धर्म तो कभी राम मंदिर तो कभी धार्मिक संस्थानों को लेकर सवाल तो जरूर उठा रहे हैं। कभी ममता बनर्जी कह रही हैं कि ये तभी जो धार्मिक संस्थान है वो भारतीय जनता पार्टी के अभाव में आकर काम कर रहे हैं। खैर, ये पहली बार नहीं है आज धर्म को लेकर ये बात की जा रही है। इससे पहले पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी तो ममता बनर्जी ये कह चुकी हैं कि कलकत्ता हाई कोर्ट जो है वो भी सरकार के अभाव में काम कर रहा है और पूरा गठबंधन तो उन एजेंसियों को लेकर भी सवाल उठाता है जो एजेंसियां देश के कोने-कोने में जाकर छापेमारी के दौरान कभी नेता, कभी Congress के नेता तो कभी तृणमूल के Congress के नेता तो कभी जेएमएम के नेताओं के घर से करोड़ों रुपए की संपत्ति जो है वो छापेमारी के दौरान बाहर और जनता के सामने ला रही है। खैर, देखना अहम रहेगा कि लगातार बयानबाजी जो है वो दोनों पक्षों की तरफ से जारी है। आज पांचवें चरण की वोटिंग जो है वो भी समाप्त हो चुकी है, पर अब रिजल्ट आने के दिन जो है वो काफी ज्यादा नजदीक है। देखना अहम रहेगा जनता का पासा आखिरकार किसके पाले में पड़ता है और किसका पाला भारी रहने वाला है चार जून को। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।